हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू। अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है इसका मतलब ये है कि आपको जानना है शाकाहारी। तो आज की इस वीडियो में आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप ध्यान दीजिए। गाइज आप सबको क्लियरली दिख रहा होगा शाकाहारी, ओके, जिसे इंग्लिश में कहते हैं वेजिटेरियन, या इसे और भी कहें तो हर्बीवोरस के नाम से जानते हैं, ठीक है। गाइज यहाँ पर मैंने परिभाषा में लिख रखा है आसानी से क्या कि जो जंतु पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन, गाइज पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन, आप सबने यार धान, गेहूं, जौ, भूसा और आप सबने आलू, बैगन, टमाटर, ये सब का नाम तो सुना ही होगा, और फल जितने भी होते वो सब, ये सब कहाँ से प्राप्त होते हैं? ये सब पेड़ और पौधों दोनों से प्राप्त होते हैं। तो गाइज यही सब भोजन को, मतलब आप घास जानते हैं, जी हाँ घास, जो केवल और केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाता हो गाइज उसे ही कहते हैं शाकाहारी। ओके गाइज यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं, एग्जाम्पल में मैंने ले रखा है क्या कि हिरन, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, बंदर, हाथी, घोड़ा इत्यादि इत्यादि। कहने का मतलब ये कि अभी और भी आप ले सकते हैं। गाइज शाकाहारी में बस केवल और केवल एक ही चीज़ आपको ख्याल रखना है कि केवल और केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाएंगे। जैसे आपने कभी देखा है हिरन, गाय, भैंस, एग्जाम्पल में आपको हम गाय लेते हैं। गाय आप देखे होंगे दूरा पर या कहीं पर देखते होंगे तो ज़्यादातर घास खाती है, फल खाती है, अनाज खाती है, तो ये सब चीज़ों को खाती है। क्या आपने कभी गाय को मांस खाते हुए देखा है? नहीं देखा है। तो भाई साहब हमारा जो गाय है ना, ये क्या है? शाकाहारी है। यहाँ पर जितने भी आपको दिख रहे हैं ये सब के सब शाकाहारी हैं। ये शाकाहारी क्यों है? क्योंकि ये पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाती हैं। पेड़ पौधे से जो भी भोजन प्राप्त होता है उसको ही ये सब खाते हैं। घास हो गया, भूसा हो गया, फल हो गया, अनाज हो गया, ये सब कहाँ से आते हैं भाई? ये सब के सब पेड़ पौधे से ही तो आते हैं। यही सबको खाते हैं जिनको ही बोलते हैं हम शाकाहारी। तो उम्मीद है कि आपको शाकाहारी के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त हो गया होगा। तो बस यही था शाकाहारी में, और कुछ नहीं।